आखिरी सवाल पे कि नेहा का कहना है कि आ, जो scindia की स्थिति है मध्य प्रदेश में वो अब ऐसी हो चुकी है, ना बीजेपी की रही हैं ना यहाँ कांग्रेस की रही हैं, तो क्या ये समझ लिया जाए कि जो मुख्यमंत्री कुर्सी कहीं ना कहीं उनके लिए एक सपना थी जिसे लेकर शायद वे बीजेपी में भी इसी वजह से आए थे, क्या वो वाकई में पीछे छूट चुकी है या भविष्य में एक बार फिर उनके पास मौका बन सकता है कि बीजेपी ने मध्य प्रदेश की कमान सौंप दी?
देखिए, अगर चार बार मुख्यमंत्री रह चुके शिवराज सिंह चौहान को दरकिनार किया जा सकता है मुख्यमंत्री पद से, तो शिवराज यहाँ पर jyotiraditya scindia को ये पद भविष्य में दिया जाएगा या नहीं, इसे लेकर कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन हाँ, उम्मीद वाकई में यहाँ पर jyotiraditya scindia को है, क्योंकि इसी उम्मीद के चलते वो बीजेपी में आए थे। और ऐसा नहीं है कि jyotiraditya scindia को पूरी तरह से नजरअंदाज किया जा रहा हो, क्योंकि उन्हें कई जिम्मेदारियां दी गई हैं। अगर आप देखेंगे तो मोहन यादव जो कि नए मुख्यमंत्री हैं, उनके कैबिनेट में भी scindia के विधायकों को जगह दी गई है। तो इस चीज को बेहतर ढंग से बीजेपी समझती है कि कुछ ऐसे नेता हैं जिनकी जरूरत लोकसभा चुनाव में बीजेपी को पड़ेगी, जैसे कि शिवराज सिंह चौहान हैं, jyotiraditya scindia हैं, और इन्हें नाराज नहीं करना चाहती पार्टी, इसीलिए भले इन्हें वो सबसे बड़ा पद ना दिया जा रहा हो, लेकिन लोकसभा चुनाव तक ये पार्टी के साथ बने रहे तब तक इन्हें जिम्मेदारियां जरूर दी जा रही हैं। क्योंकि जिस तरीके से देखा गया शिवराज सिंह चौहान को लोकसभा चुनाव के लिए दक्षिण भारत की जिम्मेदारी दी गई है, यहाँ पर jyotiraditya scindia को भी हो सकता है आने वाले समय में इस तरीके की बड़ी जिम्मेदारियां दी जाएंगी। और अगर jyotiraditya scindia बगावत नहीं करते हैं, पार्टी के साथ बने रहते हैं, तो हो सकता है लोकसभा चुनाव के बाद उन्हें मुख्यमंत्री भी बना दिया जाए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कब क्या फैसला ले ले आप कुछ नहीं कह सकते हैं। अगर आज डॉक्टर मोहन यादव मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं तो इसमें कोई हैरानी नहीं होगी अगर कल jyotiraditya scindia को भी मुख्यमंत्री बना दिया जाए।
वाकई में यहाँ पर प्रज्ञा का साफ तौर पर यह कहना है कि जिस तरीके से क्रिकेट को अनिश्चितताओं का खेल कहा जाता है, ऐसे ही सियासत की पिच पर जो भारतीय जनता पार्टी की बल्लेबाजी है वो भी अनिश्चितताओं से भरी हुई है कि यहाँ पर बल्ला दिखाएंगी अपना ऑफ साइड की तरफ और शॉट लगा देंगी लेग साइड की तरफ, यानी कि दिखाएंगी कुछ और क्या कुछ फैसला बीजेपी लेकर के दिखा देगी, वाकई में चौंका देने वाला हमेशा से बीजेपी को लेकर देखने को मिलता है। और जिस तरीके से शिवराज सिंह चौहान को दक्षिण भारत के छह राज्यों में आने वाली एक सौ इकतीस लोकसभा सीटों की जिम्मेदारी बीजेपी ने दे दी है, अब उसके बाद क्या scindia को जिम्मेदारी मिलेगी और उसको अगर वे बखूबी निभाते नजर आएंगे तो क्या बीजेपी 2024 के लोकसभा चुनावों में जीत होने के बाद यहां पर उन्हें नागरिक उड्डयन मंत्रालय से बेहतर और भी मंत्रालय देगी या नहीं? इस पर आपकी क्या कुछ राय है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल कल।